लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दवाना मत दुए मित्रों में आभारी हूँ आधने प्रधान मंत्री जी का और मानिय रक्सा मंत्री जी का जिनका मार्क दर्सन इस आबदा काल में भी निरंतर राज्य सरकार को और हर प्रदेश्वासी को प्राप्त हो रहा है अभी पिछले दिनों हम लोगों ने पांसो बेट का दियाडियों की मदद से एक हॉस्पिटल अवद सिल्प ग्राम में प्रारंब किया था कल ही वारानसी में साड़े साथ सो बेट का एक हॉस्पिटल कोविड हॉस्पिटल डेडिकेटेड कोविड हॉस्पिटल लेबल थ्री अस्तर का कोविड हॉस्पिटल वारानसी में प्रारम हुआ है और आज दो सो पच्पन बेट का देडिगेटेड कोबिड हॉस्पिटल हेल की मदद से लखनों में फिर से प्रारम हो रहा है इसके लावा प्रदेश के अंदर प्रधानमंत्री केरफंड से ऑक्षिजन प्लांट हर जन्पद में स्थापित हो एक कारवाई फर्स्ट वेप के समय से प्रारम हो चुकी थी प्रधाने के बाद इसमें और तिब्रताई है प्रदेश के अंदर सभी 75 जन्पदों में आथ पीम केरफंड से इस्टेट के सीम केरफंड से गन्ना विभाग के द्वारा स्वास्त विभाग चिकिस्था सिक्सा विवाग और से जिसमें डियार डियो भी हमें बढ़ी मदद कर रहा है तीन सो ऑक्सिजन प्लांट हम लोग अलग अलग जन्पदों में स्थापित कर रहे हैं भारत सरकार के सयोग के लिए और खास तोर पर रक्सा मंत्राले के द्वारा आपदा के संकट में वायू सेना के विमानों के माद्यम से ऑक्सिजन टैंकर को उचाने में मदद करना रेल मंत्राले के द्वारा ऑक्सिजन एक्सप्रेस के माद्यम से ऑक्सिजन के आपूरती को सुनिस्चित करने की जो विवस्ता की गई है मैं इसके लिए हिर्दै से दिनों में 94,000 एक्टिब केस कम हुए हैं प्रदेश की इस समय जो सियेफार है जो मिर्तुदर है वो एक प्रतिसत तक है और निरंतर इसको और भी नियंतित करने का प्रियास किया जा रहा है हर ब्यक्ति का जीवन अमुल्य है उसके जीवन को भी बचाने और जीविका को भी ब किया जाने का पूरा प्रियास केंदर और प्रदेश सरकार के द्वारा युध दस्तर पर कारे करते हुए कारे किया जा रहा है मैं एक बार फिर से आभारी हूँ आधने प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्सन में कोविड नियंतरन का जो कार्य युद दस्तर पर चला है और मैं हिर्दे से आभार वेक्त करता हूँ मानिर रक्सा मंत्री जी का राज्य के अंदर कोविड प्रवंदन और डियार्डियो की मदद से जगे जगे कोविड हॉस्पिटल अस्थापित करने और यहां पर ये जो प्रारमभ हुआ है ये हील की मदद से प्रारमभ हुआ है जो आ ben इसके हुए ले रक्सा मंत्री जी का डीयार्डियो का एचियल का फिर दैसे धन्यबाद देता हूँ कि इसकी मदद से हम लोग बहुत अच्छे टंगसे प्रदेस के अंदर इस कारिक्रम को और अच्छे टंग से आगे बढ़ाने में हमें मदद मिलेगी मैं एक बार फिर से आप सब के माद्धिम से पील करूंगा कि महामारी को हम अलके पंद से न ले कोविड नियंतरन के लिए केंदर और प्रदेश सरकार ने जो गाइड लाइन जारी की है हम उसका पालन हर हाल में करें कि आज की दिन पर बहुत महत्तुपूण है क्योंकि उपचार से महत्तुपूण बचाओ है और बचाओ के लिए हर ब्रेक्ति को स्वयम भी इस तिसामे सासन की उस गाइड लाइन का अगर पालन कर लेंगे तो काफी बड़ी मात्रा में हम लोग इस संकर्मन को रोकने और उसकी चेन को ब्रेक करने में हमें मदद मिलेगी धन्यवाज़ाद